Hello viewers, welcome to Finstreet. आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉइन की बात, यानी कि आज की बात कॉइन की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRO token के बारे में, इसके पीछे के प्रोजेक्ट के बारे में, कैसे वो फंक्शन कर रहा है, क्या है CRO coin की यूसेज, कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है और क्या है इनकी प्राइस स्टेटिस्टिक्स, क्या रही इनकी प्राइसिंग हिस्ट्री, ये सब आज हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के जरिए। और अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगे तो छोटी सी रिक्वेस्ट पहले ही हम कर देते हैं कि इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन तो ज़रूर दबाएं, ताकि जब भी हम ऐसी अगली वीडियोस लेकर आएँ आपके लिए, जहां हम नए नए कॉइन्स की बातें कर रहे हैं, नए नए क्रिप्टो करेंसी टोकन्स की अवेयरनेस फैला रहे हैं, तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास ही पहुंचे। और बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं आपको बताना कि क्या है CRO token. आपने कहीं ना कहीं इसके टोकन का नाम चाहे ना सुना हो, इसके पीछे के प्रोजेक्ट का नाम तो सुना ही होगा। हम बात कर रहे हैं crypto.com की, जिसकी नेटिव क्रिप्टो करेंसी है CRO token. ये crypto.com chain, जो कि एक decentralised open source blockchain developed है crypto.com की पेमेंट, ट्रेडिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी, यानी कि crypto.com जो है वो बहुत ही अच्छे से ब्लॉकचेन सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है प्लेटफॉर्म पे और बहुत ही नई नई सर्विसेज लेकर आ रही है मार्केट में as a for crypto currency users. इनके प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें तो इनके लाइनअप ऑफ सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं, ऐसे डिज़ाइन किए गए हैं कि वो क्रिप्टो करेंसीज की ग्लोबल अडॉप्शन को बढ़ा सके, पर्सनल कंट्रोल ओवर मनी भी इंक्रीज करी जा सके, यूज़र डेटा को सेफ गार्ड किया जा सके और यूज़र आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट किया जा सके और डेटा को थेफ्ट से भी बचाया जा सके। इसलिए CRO की जो ब्लॉकचेन है वो प्राइमरीली एक ऐसा काम करती है कि crypto.com को वो एकदम सिक्योर बना सके और जितने भी यूज़र्स वहाँ पे आएंगे ब्लॉकचेन को इस्तेमाल करते हुए कुछ ना कुछ डेवलप करेंगे, उनका डेटा भी एकदम सेफ रह सके। और यही जो crypto.com की ब्लॉकचेन है, स्क्रो ब्लॉकचेन, वही पावर करती है crypto.com की पे मोबाइल पेमेंट्स एप्लीकेशन को। अब हम आपको बताते हैं कि इन्हें लॉन्च क्यों किया गया था crypto.com के टोकन को। जो crypto.com का कॉइन था, cro coin, वो एज अ कंपनी के विजन को ध्यान में रखते हुए ही लॉन्च किया गया था कि वो क्रिप्टो करेंसी को हर वॉलेट में डालना चाहते हैं। तो अब हम आपको बताते हैं कि crypto.com launch कैसे हुआ था, किसने स्टार्ट किया था, कौन है इनके फेमस नेम्स जो इस प्रोजेक्ट के पीछे हैं। तो crypto.com जो है वो एज अ कंपनी शुरू हुई थी 2016 में मोनाको टेक्नोलॉजीज GmbH के नाम से और इसे रीब्रांड किया गया था 2018 में एज crypto.com। और इस प्रोजेक्ट के पीछे जो फेमस नेम्स इन्वॉल्व हैं उनका नाम है क्रिस मार्जेलेक और उसके बाद इनकी टीम जो है उसमें इंक्लूडेड है राफेल मिलो, गैरी और and it also includes Bobby Bao, यानी कि ये चारों ने मिलके crypto.com को शुरू किया था एज मोनाको टेक्नोलॉजीज इन 2016, लेकिन उसके बाद इन्होंने रीब्रांड कर लिया था एज crypto.com 2018 में, और तब से ये प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा काम कर रहा है क्रिप्टो करेंसी मार्केट में और बहुत ही यूनिक तरीके से इनको बनाया था crypto.com project को। और क्रो ब्लॉकचेन जो है वो मेनली फोकस कराई थी इन्होंने कि वो यूजर्स को यूटिलिटी प्रोवाइड कर सके crypto.com के पेमेंट सोल्यूशन, उनकी ट्रेडिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज के सोल्यूशंस प्रोवाइड करते हुए। जो क्रो ओनर्स है वो अपने कॉइन्स को स्टेक भी कर सकते हैं crypto.com के ब्लॉकचेन के ऊपर और एज वैलिडेटर जो है एक्ट करते हुए अर्न कर सकते हैं प्रोसेसिंग ट्रांजैक्शन फीस उनकी नेटवर्क पे। और इसके साथ साथ क्रो कॉइन्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। मेन यूज़ केस अगर हम उनका बताएं तो वो यही है कि वो अलग अलग ट्रांजैक्शंस को सेटल करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। वो मतलब वो एज इंटरमीडिएरी करेंसी यूज़ होती है crypto.com की सेटलमेंट में अलग अलग एसेट्स के लिए। जितने भी पार्टिसिपेंट्स होंगे इस चेन में वो अलग अलग ट्रांजैक्शन में एंगेज होते हैं और उन्हें CRO tokens को इस्तेमाल करना होता है ताकि वो ब्लॉक ट्रांजैक्शन फीस पे कर सके। टोकन्स जो है वो मेनली अर्न किए जाते हैं एज रिवॉर्ड्स, जितनी भी ट्रांजैक्शन प्रोसेस होंगी या वेरीफाई होंगी crypto.com के ऊपर। और हर नोड यहाँ पे कुछ फिक्स्ड अमाउंट जो है वो स्टेक करेगा CRO tokens की, अगर उन्हें राइट टू पार्टिसिपेशन चाहिए नेटवर्क के ऑपरेशंस में। यानी कि इसके साथ एक और यूज केस इसका ये आता है कि ये गवर्नेंस टोकन की तरह भी काम करता है, यानी कि आपके पास अगर CRO token है उसे आप स्टेक करते हुए नेटवर्क की गवर्नेंस में पार्ट ले सकते हैं और नेटवर्क के जो डिसीजंस हैं उनमें प्रोटोकॉल डिसीजंस में भी आप हिस्सा जो है वो ले सकते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि ये ब्लॉकचेन जो है कैसे वेरीफाई मतलब कैसे ये सिक्योर्ड है, तो वो भी हम आपको बता दें कि ये बिल्ड की गई है on top of Ethereum blockchain और ERC20 compatible standards के साथ ये काम कर रही है और एथहैश फंक्शन के साथ ही ये सिक्योर्ड है। और ये हमें पता है कि एथेरियम की ब्लॉकचेन और ERC20 tokens कितने सिक्योर होते हैं, तो उसी टेक्नोलॉजी से ही ये पावर किया गया है और उसी टेक्नोलॉजी से ये काम कर रहा है। अब हम आते हैं CRO के प्राइस स्टेटिस्टिक्स पे कि क्या रही इनकी प्राइस हिस्ट्री। तो अगर हम crypto.com का कॉइन जो है CRO coin, उनका करंट प्राइस बताएं तो वो है 0.158 US dollars और लास्ट 24 आवर्स में थोड़ा कम हुआ था ये, लेकिन इनका ट्रेडिंग वॉल्यूम लास्ट 24 आवर्स में 30% से इंक्रीज हुआ है और पहुंच गया है 76.3 मिलियन US dollars. अगर हम इनकी मार्केट डोमिनेंस की बात करें तो करंटली 0.21 इनका शेयर है पूरी क्रिप्टो करेंसी मार्केट में, जो इन्हें टॉप 50 क्रिप्टो करेंसीज में लेकर आता है और करंटली 34th number पे स्टैंड कर रही हैं। अगर हम इनका डाइल्यूटेड मार्केट कैप बताएं कि fully diluted market capitalisation value कितनी है तो वो 4.8 बिलियन US dollar से भी ज़्यादा है। अगर हम इनके ऑल टाइम हाई और ऑल टाइम लो की भी बात करें तो ऑल टाइम हाई आज से 7 महीने पहले फरवरी के महीने में आया था, जो था 0.271 US dollars और इनका ऑल टाइम लो जो था वो आज से करीब 3 साल पहले आया था 0.01149 US dollars. और जब हम बात करते हैं क्रिप्टो करेंसी के CRO token की, तब हम आपको बताना चाहते हैं कि इनकी जो टोटल सप्लाई है जो करंटली सर्कुलेट हो रही है वो 25 बिलियन CRO tokens की है और माइन हो जाने के बाद इनकी मैक्सिमम सप्लाई जो है वो कैप की गई है 30 बिलियन CRO tokens पे। और अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कौन कौन से एक्सचेंजेस पे आप इन्हें ट्रेड कर सकते हैं तो वो इन्फॉर्मेशन भी हम ही आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। अगर आप CRO token को बाय करना चाहते हैं, इसमें ट्रेड करना चाहते हैं, सबसे बड़ा एक्सचेंज Huobi Global तो आपके पास अवेलेबल है ही। इसके साथ साथ आपके पास है KuCoin, BitHub, FTX और इसके साथ साथ Bittrex पर भी आप इन सभी एक्सचेंजेस पे CRO token को, CRO token को अलग अलग पेयर्स के साथ जो है वो ट्रेड कर सकते हैं, इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे USDT, USD और बिटकॉइन का भी पेयर अवेलेबल है इन सभी एक्सचेंजेस में, जिनको इस्तेमाल करते हुए आप CRO में इन्वेस्ट या ट्रेड जो है वो कर सकते हैं। और अगर आपके पास फिर भी कोई क्वेश्चन या क्वेरी है CRO token से रिलेटेड तो बेझिझक प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में हमसे सवाल ज़रूर पूछें ताकि हम आपको उसकी क्वेरी के आपके आंसर जल्दी ही प्रोवाइड कर सकें। और इसके साथ साथ आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और आप ट्विटर पे #IndiaLearnsCrypto use करते हुए ट्वीट कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस, ताकि हम आपको आंसर्स प्रोवाइड कर पाए उन चीज़ों की। और आप जो है क्रिप्टो, जब आप कोई भी क्वेश्चन पूछते हैं #IndiaLearnsCrypto ज़रूर यूज़ कीजिए ताकि हम आपके ट्वीट को आइडेंटिफाई करते हुए आप तक आंसर्स पहुंचा सके जल्द से जल्द। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन दबाना भी मत भूलिएगा। Thank you viewers for watching this video. हम जल्द ही वापस आएंगे एक और क्रिप्टो करेंसी की वीडियो के साथ इसी चैनल पे। तब तक बने रहिए Finstreet के साथ। Thank you viewers.